हेलो एवरीवन स्वागत है आपका आप सभी के प्यारे चैनल ब्लैक बोर्ड में कैसे हैं आप सब उम्मीद करती हूँ अच्छे होंगे चलिए स्टार्ट करते हैं आज के वीडियो को आज हम डिस्कस करेंगे हिंदी पेड़ागोगी के टॉप थर्टी क्यूस्चन तो वीडियो को अंग तक जरूर देखिएगा वीडियो बहुत ही इम्पोर्टेंट है आपकी तयारी को और बहतर बनाने के लिए तो चलिए ब değil के स्टार्ट करते हैं वीडियो को पहला कुश्चन है राश्ट्रिय सिख्षानीती 2020 के अनुसार निम्नलिखित में से भारत सरकार की कौन सी पहल इस बात पर बल देती है कि विद्यार्थी अधिकांच रूप से प्रमुक भारती भाषाओं की उलेखनी एकता के बारे में जानेंगे ओप्शन्स है एक भारत स्रेष्ट भारत स्वक्ष भारत अभियान सर्व शिक्षा अभियान डिजिटल इंडिया अभियान इन में से हमारा सही अंसर होगा फ़र्ष्ट वाला एक भारत स्रेष्ट भारत ध्यान रखिएगा most important question है क्योंकि यहाँ पर आप लोग confuse हो सकते हैं सर अगला देखिए बच्चों के लिए कहानियां चयन करते समय यह सबसे कम महतुपूर्ण बिंदू है ध्यान रखिएगा अगला देखिए प्राथमिक अस्तर पर भासा शिक्षन के लिए कहानी सुनाने का तरीका सबसे अधिक महतुपूर्ण है क्यों? यह एकिकरिद भाषा कोशल विक्षित करने के लिए उप्योगी है यह कक्षा में मस्ती पैदा करती है यह कालपनिक संसार में ले जाती है यह बच्चों की शब्दावली में सुधार करती है अब यहाँ पर आपको चारो आप्षन सही लख रहाँगे लेकिन हमें सबसे बेस्ट चुनना है यानि जिसमें और तीनों समाहित हो जाए वो वाला आप्षन चुनना है तो वो आप्षन कौन सा है? पहला वाला क्या कह रहा है? यह एकिकरिद भाषा कोशल विक्षित करने के लिए उप्योगी है एकिकरिद भाषा कोशल क्या है? जो भाषा के चार कोशल है यल यस आर डबलू यल यस आर डबलू ध्यान रखिएगा यानि लिसनिंग, स्पीकिंग, रीडिंग, राइटिंग इनके बारे में यहाँ पर बात की गई है अगला देखिए बताईए आप लोग इसका कौन सा सही आंसर होगा इसका सही आंसर है भाषा विस्तार फोर्थ वाला इसका सही आंसर है ध्यान रखिएगा अगला देखिए फ्रेंट्स वीडियो थोड़ा फास्ट ही रहने वाला है नई तो फिर वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाएगा आप लोग आंसर थोड़ा जल्दी बताने की कोशिश करिए जिससे आपकी प्रेक्टिस पनी रहे आप एक्जाम हाल में भी जल्दी से क्विस्टिन आंसर साल्व कर सके अगला है निमनलिखित में से कौन सा वाक्य अधिगम के रचनात्मक वर्षों में भासा विकास और आकादमिक दक्षताओं के लिए सबसे उप्युक्त है बच्चों को बार बार वारतालाप में शामिल करना बच्चे जो देखते हैं उन पर ध्यान आकरशित करने तथा उस पर संयुक्त टिपड़ी करने को कहें सामाजिक कार्यों की अनुक्रिती वाले खेल खेलें बच्चों को फिल्में देखने के लिए प्रोत साहित करें निमन में से कौन सा वाक्य अधिगम के रशनात्मक वर्षों में भासा विकास और आकादमिक दश्टाओं के लिए सबसे उप्युक्त है तो पहला वाला है बच्चों को बार बार वारतालाप में शामिल करना थ्यान रखिएगा अब आप कहेंगे सेकंड क्यों नहीं होगा क्योंकि इसमें सब कुछ समाहित हो जाता है टिपड़ी करने के लिए कहना तो टिपड़ी सिर्फ लिखित माध्यम में नहीं होती वे है बोलने वाले माध्यम में भी हो जाती है यानि वारतालाप में भी टिपड़ी आ सकती है तो जो सेकंड वाला है वे फर्स्ट वाले में समाहित है इसलिए फर्ष्ट वाला ज्यादा उप्युक्त आंसर है अगला देखिए पढ़ना लिखना सीखना तब सरल होता है जब उन्हें किसी उद्देश्च के साथ जोड़ा जाए उन्हें वर्ड माला ग्यान के साथ जोड़ा जाए निरंतर अभ्यास कराया जाए निरंतर परिक्षा का आयोजन किया जाए पढ़ना लिखना सीखना तब सरल होता है जब उन्हें किसी उद्देश्च के साथ जोड़ा जाए उप्शन फर्स्ट इसका सही आंसर है अगला रेखिए बासा सिक्षन का क्या उद्देश्च होना चाहिए विद्यार्थियों को आकादमिक वार्टालाप कोशल में सक्षम बनाना विद्यार्थियों को सभी स्थितियों में अर्थपून धंग से प्रतिकिरिया करने में सक्षम बनाना विद्यार्थियों को सवालों के जवाब देने में सक्षम बनाना विद्यार्थियों को परिक्षाओं में बेतर प्रदर्शन करने में सक्षम बनाना बासा सिक्षन का उद्देश्य होना चाहिए विद्यार्थियों को सभी परिस्थितियों में अर्थ पून धंग से प्रतिकेरिया करने में सक्षम बनाना यानि Option Second इसका सही आंसर है, ध्यान रखिएगा, अगला देखिए Friends, आप लोग भी अपना मुल्यांकन सोयम करते जाएए आपके कितने कुश्चन सही हो रहे हैं, कितने गलत, कौपी में नोट करिए जिससे आपको पता चले कि गलती कहा हो रही है अगला है, बासा आकलन का उद्देश्य नहीं है बच्चो को सीखने में मदब करना है बच्चो के सीखने के तरीके में जानना है बच्चो को उत्तीन, अनुत्तीन करना यही नहीं है बच्चो को अपनी गती से सीखने के उसर देना यह है बासा आकलन का उद्धिश्य नहीं है बच्चों को उत्तीन और अनुत्तीन करना ओप्शन थर्ड इसका सही आंसर है अगला देखिए कक्षा की स्थिती का अलोकन करें और प्रियुक्त बासा सिक्षन की तरीके की पहचान करें अध्यापक कलम पकड़े हुए देखो यह एक कलम है दिवार पर लगी घड़ी की ओर इशारा करते हुए वह एक घड़ी है सभी अपनी कलम पकड़ो सभी विद्यार्थी अपनी अपनी कलम उठाते हैं अध्यापक सुनिये यह एक कलम है फिर विद्याथी कह रहे हैं यह एक कलम है तो यह है कौन सी स्थिति है बताईए situation language teaching, task based language teaching, content based language teaching, test based language teaching तो यह है situational based language teaching यानि सिती भासा सिछण options first इसका सही answer होगा ध्यान रखिएगा अगला देखिए पहली कक्षा की पाठे पुस्तक में ऐसी भासा का प्रियोग किया जाना चाहिए जो सहज हो यह तो एकदम easy है आप लोग अच्छे से समझ जाएंगे answer third इसका सही है अगला देखिए सालिनी एक विद्यार्थी को किसी अजनबी को निर्देश देने की कलपना करने का निर्देश दे रही है क्या कह रही है सालिनी एक सिक्षिका है वह कह रही है अपने विद्यार्थी से सुन्ये विद्यार्थी कलपना कर रहा है छमा करे डाग घर कहा है फिर दोसरा व्यक्ति यह Bank of India के पास है अच्छा कृप्या आप बताएं कि बैंक कैसे पहुंच सकते हैं फिर दोसरा व्यक्ति कह रहा है यह सिनेमा के बराबर में हैं आप सीधे जाएं और सबसे पहले आने वाले बाए रास्ते पर मुड़ जाएं ऐसा सालिनी ने एक विद्यार्थी को कल्पना करने के लिए कहा। अजनभी को वे बता रही है रास्ता। तो यहाँ पर भासा का संबंध किस से है। भासा का संबंध है विशिष्ट कार्यात्मक संदर्व से। ऑप्शन थर्ड इसका सही आंसर होगा। क्योंकि जब वे अपन आप में कल्पना कर रही है तो यह क्या है विशिष्ट कार्या है। संप्रेशन नहीं होगा। संप्रेशन होता आमने सामने बात चीत वाला। संरचनात्मक का कोई मतलब नहीं है, सामाजिक भी नहीं है। तो यह है विशिष्ट कार्यात्मक संदर्व। अगला देखिए। औप्शन थर्ड इसका सही आंसर है अगला देखिए प्राथमिक अस्तर की पाठ्य पुस्तक में सब्दों को इस प्रकार से विवस्थित किया गया है काला, माला, जाला और ताला फिर दूसरा है कुट, पुट, फुट और चुट निम्नलिखित में से कौन से समू का प्रियोग भाशा के सब्दों को विवस्थित करने के लिए किया गया है यहाँ पर इसका सही आंसर होगा ध्वन्यात्मक समू ही करण option fourth इसका सही आंसर है क्योंकि यहाँ पर जो उसकी ध्वनी है वह एक दूसरे से मैच कर रही है न फोनीम वाला सिस्टम है ध्यान रखिएगा अगला देखिए विद्याले में आने से पूर्व बच्चों के पास अपनी भाषा संपदा तो होती है लेकिन डैस की सचेद जानकारी नहीं होती बच्चों के पास विद्याले आने से पूर्व किसकी जानकारी नहीं होती तो व्याकरण की जानकारी नहीं होती ऑप्शन सैकेंड इसका सही आंसर है अगला देखिए एक छात्रा अपने पूर्वग्यान का उपयोग करके अर्थगत्व वाक्यात्मक संकेत बनाती है और फिर अन्य विशिष्ट जानकारी पर जाती है यहां छात्रा पढ़ने का कौन सा माडल अपनाती है एक छात्रा अपने पूर्वग्यान का उपयोग करके अर्थगत्व वाक्यात्मक संकेत बनाती है और फिर अन्य विशिष्ट जानकारी पर जाती है यहां छात्रा पढ़ने का टौर्वग्यान माडल अपना रही है सेकेंड वाला इसका सही आंसर होगा टौर्वग्यान का उपयोग इसमें इस आधार पर किया जाता है पहले अर्थ जानेंगे उसके बाद वाक्ये अर्थ के बाद वाक्ये जानते हैं तो इस आधार पर टॉप टाउन मॉडल का उफ्योग किया जाता है ध्यान रखिएगा option second इसका सही आंसर है अगला देखिए पढ़ने के कुशलता में सरवाधीक महतोपून है लिपी ज्यान तेज गती अर्थ या शब्द ज्यान पढ़ने की कुशलता में सरवाधीक महतोपून है आर्थ option third इसका सही आंसर है अगला देखिए भारतिय संविधान के अंसर अंग्रेजी भासा की क्या इस्थिती है संपर्क सूत्र भासा है, प्रशासनिक भासा है, सयोगी प्रशासनिक भासा है या आकदमिक भासा है हिंदी भासा क्या है? हिंदी भासा है प्रशासनिक भासा, तो अंग्रेजी सयोगी प्रशासनिक भासा है भारतिय संविधान के अनुसार option third इसका सही आंसर है अगला देखिए जिन बच्चों को पढ़ने में कठनाई होती है वे डैस से प्रभावीत हो सकते हैं अफ्रेजिया, डिसलेक्सिया, डिसग्राफिया या डिसकैलकुलिया जिन बच्चों को पढ़ने में कठनाई होती है वे डिसलेक्सिया से ग्रसित है Option Second इसका सही आंसर है Disgraphia लिखने से संबंदित है यहाँ पर लिखने में कटनाई होगी और Discalculia कड़ित से संबंदित है यहाँ पर गड़ना करने में कटनाई होगी तो ध्यान रखिएगा अगला देखिए कारे का अधारित भासा सिखने में कारे से क्या तातपर है कारे का वह भाग जो सिख्षकों को भासा के अवसर देता है कारे का वह भाग जो समुदाय द्वारा दिया जाता है कार्य का वह भाग जो माता पिता को उनके बच्चों के ग्री कारी के रूप में दिया जाता है कार्य का वह भाग जो सिख्षकों को कक्षा में करना है कार्य आधारित भासा सीखने में कार्य से दातपर है कारिय का वह भाग जो सिछार्थियों को भासा की आउसर देता है ओप्शन फर्स्ट इसका सही आंसर है जहां भी आपको सिछार्थियों को आउसर देनी की बात कही जाए समझे वह ओप्शन हंडिट परसेंट सही होगा ध्यान रखिएगा अगला देखिए बहुबासिक कक्षा की द्रिष्टी से कौन सा क्रिया कलाप अपेक्षा करित अधीक उप्युक्त है अपनी भासा के पाच सब्द बोलो अपनी भासा के पाच सब्द लिखो अपनी भासा के पाच वाक्य लिखो अपनी भासा में कहानी सुनाईए बहुभासी कक्षा की द्रिष्टी से जो क्रियकलाप सर्वाधिक उपियुक्त है वे है अपनी भाषा में कहानी सुनाईए क्योंकि यहाँ पर जो बालक होगा वे है उसके लिए कुछ सीमित नहीं है वे जैसे भी चाहेगा वैसे बोल सकेगा लेकिन जो उपर के तीनों आप्शन है वे सीमित कर रहा है तो इसलिए वे तीनों गलत है ध्यान रखेगा अगला देखिए बाषा अधिगम में रचनावात किस पर केंद्रित है शिख्षार्थियों को नवीन ग्यान खोजने में व्यस्त रखने पर अधिगम के लिए अभ्यास के रूप में अनुकरण की भूमिका पर प्रियोग के लिए व्याकरण यमों को याद करने पर कक्षा में सिख्षक की प्रभावी भूमिका पर बाषा अधिगम में रचनावात किस पर केंद्रित है शिख्षार्थियों को नवीन ग्यान खोजने में व्यस्त रखने पर ऑफ्सन फर्स्ट इसका सही आंसर है क्योंकि रचनावात किस पर बल देता है करके सीखने पर बल देता है अगला बाषा शिक्षक के रूप में आप किसे सर्वाधिक महत्वपूर्ण मानते हैं पर्थे पुस्तक को भाषा अकलन को भाषा शिक्षन को या संसाधन सामगरी को बाषा शिक्षक के रूप में हम जिसे सर्वाधिक महत्वपूर्ण मानेंगे वै होगा बाषा शिक्षन ओप् अगला देखिए वीडियो से प्रभावित करते हैं ये वाला सही है क्योंकि वहाँ पर दो विद्यार्ती है ना तो उनकी सोच अलग-अलग हो सकती है ओप्शन थर्ड इसका सही आंसर होगा अगला देखिए विद्यार्त की पाठेचर्या सैगामी क्रियाएं ऐसी हो जो बच्चों को किसके आउसर प्रदान करें मोखिक अभी व्यक्ति के लिखित अभी व्यक्ति के भासा प्रियोग के या अभी नए के यहाँ पर जो सही आंसर होगा वे होगा थर्ड वाला विद्याले की पाठेचर्या सैगामी क्रियाएं ऐसी होनी चाहिए जो बच्चों को भासा प्रियोग के अउसर प्रदान करें अगला देखिए रितु कक्षा आठ में अंग्रेजी भासा की सिक्षक है वे कक्षा सिष्ण के दोरान कुछ विद्यार्थी जो की प्राया पीछे रहते हैं कक्षा चर्चा में ध्यान नहीं दे रहे हैं इस इस्थिती में रितु को क्या करना चाहिए विशेवस्तु की व्याख्या बंद करके विद्यार्थियों को टिपड़िया लिखवाना शुरू करना चाहिए गलत उन विद्यार्थियों को ध्यान ना देने के लिए डाटें गलत उन विद्यार्थियों को अंदेखा करके आगे बढ़ें बिल्कुल गलत उन विद्यार्थियों से प्रशन पूछे वाचर्चा का भाग बनाएं और अपनी सिक्षर युक्ती में बदलाव करें ओप्शन होते तो चूहे को कपड़ा देते या नहीं क्यों दर जी चूहे की किस बात से डर गया चूहा टोपी क्यों पहनना चाहता था चूहा टोपी पर सितारा क्यों लगवाना चाहता था भासाई छमता कि आकलन की दृष्टी से निमनलिखित में से जो सरवाधिक उचित है वे है प प्रति प्रिश्चिक पैदा करना पार्थे पुस्तक की समिक्षा करना उनकी स्मृति का परिक्षन करना तो इसका सही आपशन होगा सैकेंड वाला टॉपिक के प्रती रुची पैदा करने की कोशिश कर रहा है अध्यापक ध्यान रखिएगा अगला देखिए भासा के दो पक्ष होते हैं एक संदचनात्मक पक्ष और दूसरा डैस पक्ष ओप्षन्स हैं साहितिक प्रकार्यात्मक अलंकारिक या भावनात्मक दूसरा पक्ष जो होगा वे होगा प्रकार्यात्मक ओप्षन सेकेंड इसका सही आंसर है अगला देखिए अनुभवात्मक अधिगम किस पर बल देता है बच्चों के अधिगम पर सिख्षक के नियंतर्ण पर सिखने में पुनर बलन की भूमिका पर आलोशनात्मक प्रति बिम्बन के महत्तों पर एक प्रक्रिया के बजाए अधिगम को एक उत्पात के रूप में देखने पर अनुभवात्मक अधिगम जिस पर बल देता है वे है सिखने की पुनर बलन की भूमिका पर तो आप्षन सेकेंड इसका सही आंसर है अगला देखिए निम्नलिखित में से कौन से दो सिखने की वर्तमान समझ के अनुसार सत्य है तुरुटिया सिखने के छेतर है सही है तुरुटिया भाशा अधिगम में बादा डालती है बिलकुल गलत तुरुटिया भाशा अधिगम में बादा नहीं डाल सफती यह बाशा अधिगम का हिस्सा है तुर्टियों को तुरंथी सुधार देना चाहिए तुरंथी कैसे सुधार देंगे यह भी गलत है तुर्टिया शिक्षकों के लिए प्रिष्ट पोशन का काम करती है यह सही है तो इसका सही आंसर होगा थर्ड वाला आपके इन 30 कुष्चनों में से कितने कुष्चन सही हुए कॉमेंट सेक्षन में जरूर बताईएगा वीडियो कैसे लगा यह भी बताईएगा वीडियो पसंदाद वीडियो को लाइक कीजिए अपने दोस्तों के साथ सेयर कीजिए और ऐसे ही इंटरस्टिंग वीडियो देखने के लिए चैनल को जरूर सबस्क्राइब कीजिए थैंक्यू फ्रेंड्स